खरण महादेश, री सिभाय, नमस्तुब्याँ, मैं प्रिया कंदेरवार, प्रिया संग, पूजन चलनल पर आप सभी का स्वागत करती हूँ, आसा करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और महादेश की क्रपा आप पर बनी होगी तो आज मैं इस वीडियो में चार उपायों के बारे में बात करने वाली हूँ, चार उपायों बहुत महत्पोड हैं, पहला उपाय बहुत ही महत्पोड हैं क्योंकि वह सावन महिने में ही करना है, तो आप उस वीडियो को धान से सुने और अंत तक देखें, आपको सब कुछ स चिजब कुई कि पेला उपाय आपको करना है दसमी तिति के दिन यह उपाय किया कैजा और यह भूध कुछ तौड़ सुनें आपको क्या करना है आपको 11-21 जितने भी आपके पार समीपत्र हो सकते हो उतने आप समीपत्र ले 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 और सहद ले ले और चले जाएं सिवलिंग पर महादेव की मंदिर में चले जाएं और आपको उस समीपत्र को सहद में डिपो के जैसे कि सब्सपोस यह सहद है औ फिर सिवलिंग पर सिंगार करना है पूरे समीपत्र से जितने भी आप समीपत्र लेकर गए हैं आप बहुत अच्छी सहद आप लगाएंगे तो समीपत्र अच्छी से चिपक जाएगा सिवलिंग पर तो आप पूरे सिवलिंग पर उसका सिंगार करें लिंग पुरान और नर्मता पुरान यह कहती है कि यदि कोई भी व्यक्ति सावन की दस्मे तिथी को श्रिंगार करता है समी पत्रिक में सहत लगा करके तो सिप जी भी उसका धन से श्रिंगार करते हैं वो यह कहते हैं कि मैं भी उस व्यक्ति का धन से सिंगार करूँगा आपका जो भी करजा होगा वो आप करज मुक्त हो जाएंगे आपके घर में धन संब्धा बढ़ेगी तो आप यह उपाय जरूर करें बिल्कुल भी ना भूलें देट नोट कर लें आप 26 अगस्त को यह उपाय करना है दसमी के दिन तो आप यह उपाय करें और अपने घर में सुक्स्रमद्धी बढ़ाएं अब बात करते हैं दूसरे उपाय के बारे में आपको क्या करना है आपको एक पात्र में जल लेना है हमेशा की तरिया आप जानते हैं आपको अपने घर से जल लेना है और तामे के पातर में आप जल ले लें उसमे साथ साबुत चावल के दाने डालें और उसके बाद उसमें पांच सपेत पुस्प डालें केतकी का पुस्प नहीं होना चाहिए हम सब को ही पता है तो आप कोई सकते हैं लेकिन करी का पुस्त आपको नहीं लेना है तो पांच पुस्त पात्र में डालने और एक द दुरुबा लेनी हैं जिसमें तीन गांठ बढ चाहएत कि अतंशल दुड़ू उसमें डालनें की पात्र पात्र में डालनें और फिर आप चले करना है आप को जब से पहले दिशा के तरफ खड़े होते हैं तो आप जब जल चढ़ाते हैं तो आप सपोस्ट किए आप पात्र है आप यह तरफ करके चलाना है तो इस तरीखेंगे कि आप पर महादे की क्रपा बनेगी और आपी सारी दुख परिशानिया दूर हो जाएंगी आप आते हैं तीसरे उपाई के बारे में बात करते हैं कि आपको क्या करना है यदि आपका भाग आप साथ ही नहीं दे रहा है बहुत विप्रीद परिशितियां चल रही है आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है हर तरफ से सिर्फ परिशानिया ही परिशानिया आ रही है त बिंदी बदे के बाद सेहथ लेना है और सेहथ से अब और भी यह प्राथे के बारलgreen नें की समर्पित करना है जो भी व्यक्ति इस तरीके से और ऐसे ही आपको पकड़ के समर्पित करना है आप इस तरीके से पकड़ें और समर्पित करें तो जो भी व्यक्ति यह कार करने लगता है उस आप यह उपाय तो आप रोज ही करें तो ज्यादा अच्छा होगा तो आप ऐसा यह उपाय करें और आप देखेंगे आपकी परिष्टियों में परिवर्तन आना स्टार्ट हो जाएगा और आपकी जो भी विप्रीत परिष्टियत चल रही है तो वह आप वह सिती अच्छी हो जाएगी और आप पे महादेव की करपा जरूर बने अब बात करते हैं चौथे उप फात्र नारे उसने जल भरे अपने खरशे ओ फोड़ा सा ढूद उसमें ढालने और पांच काली मिर्च आपhouse में दाल देनी है फूर उसके बार आप सेविल लिंग पर उसको समर्पित करें कुंद केशवर महादेव का नाम लेते हुए आपको समर्पित करना थूद कूद मे तो आप महीने में एक बार यह उपाया जरूर करें आप देखेंगे महादेटी क्रपा आप पर जरूर बनेगी तो ऐसा उपाया आप करें बाबाक क्रपा आप पर सब पर बनी रहे हैं ऐसे मेरी मनुकामना है हर हर महादेश दी सिवाय नमस्तु भ्यम अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो जानकारी अच्छी लगे हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना बोले चानल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर ले